नमस्कार, आप देख रहे हैं the Z plus और मैं हूं आपके साथ नवेंदु कुमार। Manoj Bajpayee का एक रैप सॉन्ग आया है mumbai Main Ka Ba. जब से ये सॉन्ग आया है इसे अब तक मिलियन में व्यू मिल रहे हैं। आज इसी के बारे में जानने के लिए हम बिहार की जनता से जानेंगे कि ये जो सॉन्ग है उन्हें कितना पसंद आ रहा है। आपका नाम?
जी, मेरा नाम शशांक शेखर हुआ।
शशांक जी, हमें आप बताएं कि आपने ये सॉन्ग सुना है,
जी अ, मैंने कल ही इस गाने को सुना है और पूरा सुना है।
कैसा लगा आपको ये गाना?
सच कहें तो मतलब बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब सुन के मतलब एक अ, वो अपने प्रदेश के हैं, बिहार से हैं और फ़िल्म इंडस्ट्री में इतना नाम कर रहे हैं, वो अ, काफ़ी मुकाम हासिल कर चुके हैं। उन्होंने इस गाने को गाया है और जो बिहार के मज़दूरों का जो दर्द है कि वो बिहार से बाहर कमाने के लिए जाते हैं और उनके साथ फिर वहाँ पे क्या होता है, क्या सलूक किया जाता है और जो उनका जो दर्द है वो उसको उन्होंने गाने में बखूबी से अ, दर्शाया है। और Anubhav Sinha जो डायरेक्टर हैं, अ, जिन्होंने काफ़ी सारी मूवी को डायरेक्ट किया है, अभी पिंक मूवी उनकी आई थी, तो बहुत अच्छे से डायरेक्ट किया उन्होंने। बहुत काफ़ी अच्छा लग रहा है देख के कि मतलब बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है मतलब सुन
ये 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 तो हम देख रहे हैं कि एक भाषाई आधार पर हम उनसे जुड़ पा रहे हैं, लेकिन ये भी है कि उसमें मजदूरों के दर्द को जैसे हम लॉकडाउन के समय देखा कि प्रवासी मजदूर कैसे बिहार आते हैं और उनको आने में कितनी तकलीफें होती हैं, इसको भी बखूबी दर्शाया गया।
के। जी बिल्कुल। बिल्कुल।
इस पर आप क्या कहेंगे?
आ, अ, इसको सच में अ, ज- जो प्रवासी मजदूर अभी अ, लॉकडाउन जो जब से कोरोना महामारी फैला है पूरे देश में, मतलब पूरे विश्व में जो फैला है, तो जो मजदूरों का जो वो कमाने के लिए जो बाहर बिहार से बाहर जाके वो रह रहे थे, कमा रहे थे, उनके उ- कह सकते हैं सर पे से छत एक तरीके से छीन चुका है। अब उनके कमाने का कोई ज़रिया नहीं है, वो बिहार वापस आए हैं। तो इसके ऊपर है कि मतलब वो एक्चुअली प्रश्न कर रहे हैं कि Bambai Main Ka Ba, मतलब ये सिर्फ केवल बम्बई के लिए नहीं है, ये मतलब एक प्रश्न है कि वो जहाँ जहाँ भी कमाने जाते हैं बिहार के प्रवासी मतलब पूरे विश्व में कहीं भी अगर कमाने जाते हैं तो वो सरकार से ये प्रश्न करें वहाँ क्या है, आखिर बिहार में वो सारी चीज़ें क्यों नहीं दी जा रही है, वो सुविधा जो है बिहार में क्यों नहीं मिल रही है, वो घर में रह के क्यों नहीं कमा पा रहे हैं।
जिस भी शहर में।
इस पर उन्होंने अ, बहुत अच्छे तरीके से गाना लिखा गया है, कंपोज किया गया है। Manoj Bajpayee सर ने बहुत ही अच्छे से उसे गाया भी बहुत अच्छे से है और यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है देख के उसको, बहुत काफ़ी खुशी हो रही है। और ये एक आवाज़ उठाया जा रहा है, सरकार से भी ये प्रश्न किया जा रहा है कि जो मजदूर हैं आप उनको वो मूलभूत सुविधाएं अपने प्रदेश में दीजिए, ताकि वहाँ से उनको अ, जो भगाया जाता है, उन पे जुल्म किए जाते हैं, उनके साथ मारपीट की जाती है और वो उनको, उनको काम नहीं दिया जाता है वहाँ पे। तो इस पर है कि आप यहाँ पे वो सारी सुविधाएं जो मूलभूत सुविधाएं आप यहाँ पर मुहैया करवाइए, सरकार से ये एक प्रश्न भी है, और उन्हें वो सारी बेसिक चीज़ें दीजिए क्योंकि वो सक्षम है वो सारा कुछ काम करने के लिए। अगर यहाँ पे संसाधन उस हिसाब से अगर उन्हें मिला तो वो एक अपॉर्चुनिटी के रूप में आएगी हम लोगों के लिए, सभी के लिए, उनके लिए भी काम के रूप में आएगा, उन्हें दर दर भटकना नहीं पड़ेगा, अपने बच-, बाल बच्चों की उन्हें, अ, चिंता नहीं करनी पड़ेगी, वो सब परिवार के साथ रहेंगे और वो काम करेंगे।
अच्छा, ये, ये हम ये भी देखते हैं कि जैसे अगर आम भोजपुरी जो गाने हैं वो आते हैं, उसमें और इसमें आपको कितना अंतर लगा?
ज़मीन आसमान का अंतर है, क्योंकि आम भोजपुरी गाने जो आप देखते हैं उसमें आपको एक अश्लीलता जो कह सकते हैं, मतलब एक शब्दों में भी और उसके प्रदर्शन में भी, और वो समाज के किसी भी कोई भी जो आ, समाज में विषमताएं हैं या समाज में कोई कुछ भी जो कमी है उसको वो दिखाता नहीं है, उसमें वो कुछ सारी चीज़ें दिखने को नहीं मिलती।
तो एक प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि हमारे जो Manoj Bajpayee जी हैं वो इस गाने के माध्यम से भोजपुरी सिने जगत के लोगों को आईना भी दिखा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, एक आईना भी दिखा रहे हैं और एक स्टैंडर्ड, एक मापदंड सेट कर रहे हैं कि ये भी हो सकता है। और आप देखिए दो दिन में वो दो मिलियन से पार जा चुका है, पच्चीस लाख लोगों ने उसे देख चुका है, अभी तक देख चुके हैं। तो लोग सपोर्ट करते हैं, आप अच्छी चीज़ें बनाएंगे, कंटेंट बनाएंगे, कंटेंट बेस्ड बनाएंगे चीज़ें, आप अब आप आम जन की मुद्दे को उठाएंगे तो लोग उसे पसंद करेंगे और लोग देखना भी चाहते हैं। बशर्ते आप बनाना शुरू तो कीजिए, लोग तभी तो देखेंगे। अब बन नहीं रही है।
अगर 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 हम कहें कि इस गाने को आप एक भोजपुरी नाम या bihari शब्द में अगर इसको कहना चाहें तो क्या कहेंगे?
आ, गर्दा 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 गाना।
आपका नाम?
सूरज।
सूरज जी, हमें आप बताओ कि अभी Manoj Bajpayee ने जो रैप किया है mumbai Main Ka Ba, आपने सुना?
जी जी। जी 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 ज़रूर सुना सर।
कैसा लगा आपको?
एकदम सर, ये देखिए गाना ज़रूर mumbai में बना है लेकिन पूरा बिहार को दर्शा रहा है सर। बिहार का सिचुएशन जो अभी का स्थिति है वो दर्शा रहा है इसमें आपका।
इसमें जो है वो लॉकडाउन के समय जैसे प्रवासी मजदूर बिहार आ रहे थे उनकी दशा को दर्शाया गया है, आपको देखकर कैसा लगा?
जी जी। दशा देख के तो मतलब अंदर से तो ऐसा नहीं बोलेंगे खुशी हो रहा है, उल्लास हो रहा है, ऐसा कुछ जो भी है मतलब गलत जो भी है दिखाया गया, मतलब जो हुआ लॉकडाउन के समय जो हुआ है बिहार के मजदूरों के साथ, वो सारा चीज़ उसमें दर्शाया गया है। Manoj Bajpayee का जो एल्बम आया है अभी,
उनका रैप कैसा लगा आपको?
काफ़ी बढ़िया।
काफ़ी बढ़िया। और ये बताओ कि Manoj Bajpayee जैसे ही कोई फिल्म करते हैं और उनका एक अलग क्रेज होता है, गाने को लेकर आपको लग रहा है कि बिहार का टोन है उसमें, bihari भोजपुरी यूज हुआ है, आप इसको देख के कैसा समझ रहे हैं?
हाँ। या बिहार का टोन तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन बिहार का स्थिति एकदम हंड्रेड परसेंट दर्शा रहा है। ये बिना बोले ये चीज़ दिख जाता है उस चीज़ में। और जहाँ तक है कि Manoj Bajpayee as a rapper, क्या कि Manoj Bajpayee एज ए एक्टर हम लोग उनको देखते हैं, लेकिन as a rapper I think first time होगा उनका ये।
हाँ बिल्कुल, ये पहला समय है। और ये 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 भी है कि भोजपुरी में वो लोग से जुड़ रहे हैं, तो ये भोजपुरी में उत्सुकताएं जो होती हैं बिहार के लोग वो कैसे देखते हैं?
इस तरह से वो चाह रहे, देखिए अगर भोजपुरी टोन थोड़ा बहुत भी यूज करते हैं तो बिहार का जो भी जनता है ऑलरेडी फॉलोवर है उनका, लेकिन जैसे ही वो अगर भोजपुरी टोन यूज करते हैं तो जिनसे उनका कनेक्शन हो नहीं पाया वो भी हो जाएगा, तो उनके लिए बेटर है सर।
वो भी हो जाएगा। तो और आप कैसे देखते हैं जैसे एक भोजपुरी जो गाने इस समय आते हैं और ये जो रैप आया है इसमें इसको कितना अंतर पाते हैं आप?
अप एंड डाउन है सर, मतलब कहने का मतलब है कि जो नॉर्मल भोजपुरी सॉन्ग आता है मतलब उसमें खाली अश्लीलता, क्या बोलना तो नहीं चाहिए सर, लगता है जैसे हम लोग वो जो एक वीडियो प्राइवेट वीडियो देखते हैं वो देख ले या भोजपुरी सॉन्ग सुन ले, दोनों में बस सिमिलरिटी यही है कि दोनों मतलब न्यूडिटी दिखाता है, इसमें है कि थ्रू गाना दिखाता है, उसमें डायरेक्ट दिखाता है, बस यही अंतर है सर।
तो इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो भोजपुरी जो गाने आए हैं ये मनोज,
कुछ कुछ सारे मतलब सारे सिंगर को आप नहीं बोल सकते, लेकिन कुछ सिंगर ऐसे हैं मतलब उनका कोई भी गाना आप ले लीजिए, ऊपर से नीचे तक कोई भी लिस्ट उठा लीजिए, खाली अश्लीलता ही दिखेगा।
तो ये Manoj Bajpayee का जो रैप है एक प्रकार से भोजपुरी के जो सिने जगत के जो लोग हैं उनको एक प्रकार से आईना भी दिखा रहा है।
आना तो दिखा रहा है सर। भोजपुरी जगत कैसे भी जो सीनियर लोग हैं ठीक ठाक थे, लेकिन जो अभी का जो न्यू जनरेशन उसमें पनप रहा है उसमें वो बात नहीं है सर।
आपका नाम?
नन्ही सिंह।
नन्हे जी, ये बताएं कि जो Manoj Bajpayee का रैप सॉन्ग आया है उसे आपने सुना, कैसा लगा आपको?
जी हाँ, बिल्कुल। बहुत ही अच्छा। यहाँ तक कि ये जो भोजपुरी हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में बनाते हैं वैसा गाना, वो इससे कुछ सीख लें और इनसे सीख लेके बहुत ये बहुत ही अच्छा किए हैं और इनसे कुछ सीख लेके इनसे भी बेहतर करने की कोशिश करें। इंडस्ट्री में इनसे बेहतर करने की ज़रूरत है। जो वो सब गाने दिखाए जाते हैं वो सब हटा के कुछ अलग करें, कुछ अच्छा करें जिससे बिहार की नाम हो। हम यही चाहेंगे।
इसमें है जो भोजपुरी शब्द का है जो प्रयोग किया गया है इस गाने में, कैसा जुड़ाव महसूस कर रही हैं?
वाह, बहुत अच्छा। चूँकि भोजपुरी से मेरा हमेशा से लगाव रहा है और हम bihari हैं तो भोजपुरी तो मेरा बस अपना लैंग्वेज है, तो अपने लैंग्वेज में रैप आया वो भी वाजपेयी जी का, बहुत अच्छा लगा।
इसमें इस गाने में जो है, इस रैप में बिहार की दुर्दशा को भी दर्शाया गया है, कैसे लॉकडाउन के समय में bihari मजदूर जो हैं वो आते हैं, या कहें कि प्रवासी मजदूर जो हैं वो अपने अपने राज्यों को जाते हैं और उनको पैदल चलना पड़ता है।
हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ, तो इससे हमें सीख लेने की ज़रूरत नहीं है, इससे हमारे सरकार को सीख लेने की ज़रूरत है। क्योंकि वो इन्हें हम वाजपेयी जी साफ दर्शाए हैं कि क्या क्या सीख लेना है। हमारे यहाँ कुछ नहीं है तभी तो हम दूसरे के यहाँ जा रहे हैं, तो उस चीज़ को हमें अपने पास डेवलप करना है, यही चीज़ हमें, और हमें क्या अपनी सरकार को, हमारे सरकार को एक्शन लेना होगा इससे कि क्या ऐसा कुछ नहीं है हमारे बिहार में जो कि हमारे मज़दूर बाहर जा रहे हैं, हमारे यहाँ के लोग बाहर जा रहे हैं और ऐसी सिचुएशन में हमें बाहर से आने में कितनी तकलीफ़ होती है।
आपका नाम?
निर्मल।
निर्मल जी, आपने ये गाना सुना Manoj Bajpayee का जो रैप सॉन्ग है, कैसा लग रहा है आपको?
हाँ सुने ही हैं। बढ़िया है।
बढ़िया है। अगर अगर आप इसको एक शब्द से नवाजना चाहें तो क्या कहेंगे?
एकदम बढ़िया।
एकदम बढ़िया।
अनंत सिंह वाला अंदाज में।
अनंत सिंह के अंदाज में।
हाँ एकदम बढ़िया।
आ, आपने जो इस गाने को सुना और इसमें जो दुर्दशा है बिहार की उसको भी दर्शाया गया है। लॉकडाउन के समय जैसे प्रवासी मजदूर बाहर बाहर से बिहार आते हैं और उनको पैदल चलना पड़ता है, इस गाने में बखूबी उस चीज़ों को दिखाया गया है और पूछा गया है कि mumbai में क्या हुआ, बिहार में वो क्यों नहीं हो सकता जो आप mumbai आ रहे हैं। इस पर आप क्या कहेंगे?
क्योंकि बिहार हम लोग को बहुत अलग अलग शासन से जुड़े हुए रहे हैं, पर इसीलिए कुछ अमीर लोग गरीब लोग यहाँ थे, poor gets poor and rich gets rich, तो इसी वजह से नहीं हो पा रहा है।
तो आ, आप ये बताएं कि ये जो गाना आया है कि बिहार Bambai Main Ka Ba, इसमें दुर्दशा को दिखाया जा रहा है, तो एक प्रकार से ये सरकार को ये भी बताया जा रहा है कि आप भाई ये क्या कर रहे थे कि अभी तक है जो इतने लोग बाहर से आ गए।
वो तो बहुत दिन से राज ठाकरे बता ही रहा है bihari को वहाँ से भगा भगा के, तो ये तो हम लोग को पहले ही समझ लेना चाहिए कि बम्बई से अच्छा हम बिहार बना सकते हैं, पर बनाएंगे नहीं, काहे कि चारा घोटाला करेंगे। nitish kumar तो क्या क्या करते हैं तो पता ही नहीं चलता है।
तो आप अगर इस गाने को देखें और भोजपुरी गाने को देखें, जैसे ये रैप सॉन्ग आया भोजपुरी में है और भोजपुरी जो गाने हैं उसको कितना है जो अंतर पाते हैं इसमें?
भोजपुरी सॉन्ग थोड़ा बलगर होता है, ये बलगर नहीं है, इसमें बताया गया है सीधा सीधा बात, बस यही है।
अगर हम कहें कि इससे इस गाने के माध्यम से भोजपुरी सिने जगत के लोगों को एक प्रकार से आईना भी दिखाया गया कि आप जो गाने बनाते हैं उससे और इसमें कितना अंतर हो सकता है, तो आप कैसे देखते हैं इस गाने को?
बिल्कुल बिल्कुल। इस गाने को देखते हैं कि भोजपुरी को एक तरह से प्रमोशन मिल रहा है, अच्छा है भोजपुरी को जाने सब, जैसे आजकल पंजाबी गाना में यू करते रहता है तो उसे भोजपुरी भी जाने।
और Manoj Bajpayee को कैसे देखते हैं? वो पहले फिल्मों में जब आते हैं तो उनका एक्टिंग एक्टिंग के जो लोग हैं वो ज़्यादा प्रशंसक होते थे, अब रैप लेकर आए हैं।
हम लोग तो करारे जवाब वाले हैं, वही पसंद है हम लोग को,
मतलब जो उनका जो जो भी डायलॉग होगा वो करारा जवाब मिले।
क्योंकि ये पहली बार देखें और देखेंगे तो और पता चलेगा कि क्या है ये।
आपका नाम?
जी, पल्लवी राज।
पल्लवी जी, आपने ये गाना सुना,
हाँ, बिल्कुल सुना मैंने ये गाना।
कैसा लगा आपको ये गाना?
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया गाना है ये। अ, हमारे बिहार के बारे में बताता है कि क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं इसमें और डेवलपमेंट क्या-क्या आना ज़रूरी है।
तो इस इस रैप में ये भी दिखाया गया कि प्रवासी मजदूर जाकर बाहर जा रहे हैं और आ रहे हैं। Manoj Bajpayee ने इसमें साफ कहा है कि हम क्या करने आ रहे हैं बिहार, बिहार सॉरी हम क्या करने आ रहे हैं mumbai, mumbai यानी कि Bambai Main Ka Ba. तो हम जो
mumbai में ये है कि वहाँ पे लोग रोज़ी-रोटी अपने कमाने जाते हैं, जो कि यहाँ पे नहीं हो पाता उनसे, जो कि यहाँ उनको नहीं मिल पाता, वही कमाने वो बाहर जाते हैं, जिसकी वजह से वो ये गाने में कहना चाहते हैं ये बात को।
भाषाई आधार पर देखें तो आप इससे कितना जुड़ पा रहे हैं?
बिल्कुल, मैं इससे जुड़ पा रही हूँ क्योंकि मेरा भी लैंग्वेज मदर लैंग्वेज भोजपुरी ही है, तो बिल्कुल मुझे बिल्कुल समझ आता है ये गाना।
आपका नाम?
अविनाश।
अविनाश, आपने ये गाना सुना, कैसा लग रहा है?
हाँ सुना मैंने। शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद।
तो यह शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद ये आपको रैप सॉन्ग लगा, लेकिन इसमें जो है बिहार की दुर्दशा को भी दर्शाया गया कि कैसे लॉकडाउन के समय जो bihari मजदूर हैं वो आते हैं और उनको पैदल चलना पड़ता है, इन सभी चीज़ों को भी दिखाया गया।
सरकार की कमियों को न एक गाने के थ्रू दिखा दिया गया है कि क्या क्या कमी रहा है हमारे लॉकडाउन के दौरान, हमारे नीतीश बाबू क्या क्या चीज़ में फेल हो गए हैं। अभी आपका चुनाव है, देखिए क्या होता है। पब्लिक भी तैयार है।
तो आप आपको लग, आपको लगता है कि Manoj Bajpayee का ये जो रैप सॉन्ग है वो इसको आने के बाद जो है बिहार विधानसभा चुनाव में इसका असर पड़ने वाला
देखिए कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि सरकार तो सुशासन ही का आएगा, सुशासन बाबू का। देखिए क्या होता है, देखिए।
है? आप अगर इस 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 गाने को कोई एक नाम से है जो नवाजना चाहें, जैसे कि भाई साहब ने कहा, वैसे आप इस गाने को क्या कहेंगे?
ये एक यूथ के लिए तो मैसेज है ही, और अभी पुराने ज़माने के भी जो हमारे लोग हैं जो पिछड़ा सोचते हैं ऐसा कि हमारे बिहार में कुछ नहीं है, और mumbai में अपना देखते हैं सपना कि mumbai सपनों की शहर है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हमारा बिहार है, हम बिहार में शुरू से रहे हैं, आर्यभट्ट यहीं से थे, नालंदा यूनिवर्सिटी हमारा यहीं पर है। हमें गर्व होना चाहिए bihari होने पे और हमें गर्व है हमारे Manoj Bajpayee जी पे और हम शुरू से उनको एडमायर करते हैं, बहुत अच्छा लगता है हमें उनकी फ़िल्में और वो रैप सॉन्ग लेके आए हैं, बहुत अच्छा लगा हमें, बहुत प्रशंसा किए हम उनका, बहुत अच्छा लगा, देख रहे हैं।
आपका नाम?
निखिल सिंह।
निखिल, हमें ये बताएं कि Bambai Main Ka Ba जो भोजपुरी रैप आया है Manoj Bajpayee का, आपने सुना है?
हाँ सुना है, बहुत अच्छा सॉन्ग है।
कैसा लगा आपको ये सुन के गाना?
मीन्स बहुत अच्छा बिहार के बारे में बताया गया है। बिहार के लोग जाते हैं बाहर mumbai साइड में और काम करते हैं, फिर वो बोलता है उसमें कि क्या है वहाँ जाके, आखिर तो वापस तुमको आना पड़ा, तो इसीलिए उसके बाद वो सब क्लैरिफाई उसमें किया गया है, बहुत सारा चीज़ उसमें और बताया गया है।
Manoj Bajpayee को ऐसे हम लोग अभिनेता के तौर पर बहुत देखते हैं और बहुत प्रशंसक भी हैं उनके, लेकिन अगर हम देखेंगे उनका पहला, और वो भी भोजपुरी में, बिहार के लोग उसको कितना रिलेट कर पा रहे हैं?
या या बहुत रिलेट, बहुत कोई रिलेट करता है, बहुत कोई नहीं रिलेट भी कर पाता। ये तो क्लैरि एकदम नहीं मालूम कि कितना कर पा रहे हैं, लेकिन हद से ज़्यादा लोग कर पा रहे हैं क्लैरिफाई।
अगर हम कहें कि भोजपुरी में इस गाने को लाया गया है तो, और अगर आप अपने शब्द में बिहार के जो आपका भाषा होगा, मदर टंग हो, उसमें अगर इस गाने को एक नाम से नवाजना चाहेंगे तो क्या कहेंगे?
हम यही सुनना चाहेंगे कि वो जो शुरुआती लाइन बोलता है Bambai Main Ka Ba, वो लाइन हमारा बहुत फेवरेट है और बहुत हमको अच्छा लगा था वही वाला।
आपको ये गाने से कुछ सीख भी मिली होगी?
हाँ, ये सीख मिली कि अपने ही ये एक एरिया में रह के भी बहुत कुछ हो सकता है, हर चीज़ बाहर जाके नहीं हो सकता है। अगर दो वक्त की रोटी कमानी है तो आप बिहार में भी कमा सकते हो, उसके लिए आपको बाहर जाने की ज़रा ज़रूरत नहीं है।
हाँ, इसमें जो लॉकडाउन के समय जैसे bihari मजदूर को दिखाया गया कि वो कैसे दर दर की ठोकरें खाकर वो आ रहे हैं बिहार वापस, और वो दो दिन की रोटी के लिए बाहर जाते हैं और फिर तो उनको वापस आना पड़ता है।
या
तो इसको कैसे देखते हैं कि क्या ये सरकार को एक प्रकार से आईना भी दिखाने की कोशिश है इस रैप के माध्यम से?
हाँ, इस त, ये तो है कि आईना दिखाया जा रहा है कि आप कुछ कर नहीं पा रहे हैं, that's why कोई यहाँ से कोई जा रहा है, नहीं तो अगर यहाँ पे कुछ होता है वैसा तो कोई कोई क्यों जाता, उल्टा वहाँ से यहाँ पे लोग आते हैं और काम करते हैं। ये एक तरीके का दिक्कत भी है, प्रॉब्लम भी है बिहार में कि कोई होते हुए भी नहीं हो पा रहा है कोई चीज़।
आप एक स्टूडेंट होंगे, आज पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे, फिर आगे आप नौकरी चाकरी के लिए भी सोच रहे होंगे कि हमें कहीं बाहर ना जाना पड़े। अब इस गाने को सुनकर आपको क्या मन में लगा कभी कि हाँ नहीं यार, अब तो बिहार में ही कुछ करना है,
हाँ। हाँ, मेरे बहुत सारे प्लान्स हैं कि मीन्स मेरे को प्लान है कि मैं फ़ोटोग्राफ़र बनूँ और मैं सोचता हूँ कि यहाँ पे वेडिंग और फैशन फ़ोटोग्राफी का स्टार्ट करूँ और मैंने ये सोच के रखा है।
कि अब बिहार से बा, बाहर नहीं जाना, अब बिहार में ही कुछ करना।
हाँ, अब बिहार से मैं, मैं बाहर जाके पढ़ाई करूँगा, लेकिन बिहार में वो चीज़ को मैं लेके आऊँगा।
क्या नाम हुआ आपका?
हर्ष सिंह।
हर्ष, ये हमें बताओ कि आपने ये गाना सुना Bambai Main Ka Ba, कैसा लगा आपको ये गाना?
हाँ हाँ सुने। अच्छा है मतलब यहाँ बिहार के बारे में बताया गया है गरीबी के बारे में जॉब वगैरह यहाँ कम मिलता है यहाँ पे लिटरेसी ज़्यादा इसी के बारे में बताया गया और क्या।
इस गाने को लोगों ने मिलियन में है जो व्यू दिए हैं, यानी कि ये गाना है जो खूब पसंद किया जा रहा है, तो आप इसको कैसे देखते हैं?
नहीं, एक्चुअली इसलिए पसंद किया है क्योंकि एक तो बिहार का जो गाया भी है अच्छा, Manoj Bajpayee बिहार के ही हैं, तो होता है ना कि अपने लोगों को ज़्यादा वो मोटिवेट करेंगे तब ना ज़्यादा होगा। और वो इसके ज़रिए बताए भी हैं मतलब अपने जनता को कि वहाँ जाने से अच्छा यहीं पे करिए, अपने बिहार का नाम रोशन करिए, ना कि वहाँ जाके कुछ करिए कि उसका उस स्टेट का नाम रोशन हो। वैसे तो इंडिया में सब स्टेट इंडिया का ही रोशन होगा, लेकिन होता है कि अपना स्टेट का करिए, यही बताया है।
तो ये ये एक प्रकार से आप कह रहे हैं कि सरकार को ये आईना भी दिखाया जा रहा है कि आप क्या कर रहे हैं जो लोग आपके यहाँ से बाहर आ रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, सरकार को बताया जा रहा है कि आप यहाँ पे इतना सुविधा नहीं दे रहे, इसीलिए ना लोग यहाँ mumbai जा रहे हैं या दिल्ली जा रहे हैं या फिर बैंगलोर जा रहे हैं, वहाँ पे अच्छा हाईटेक सिटी है, इसीलिए ना यहाँ पे वही सुविधा आप देंगे। क्यों अगला अपना घर छोड़ के, अपना ज़मीन छोड़ के, अपना मतलब गांव छोड़ के, अपना लोग को छोड़ के पराये को बीच जाएगा रहने।
हम लोग अगर हमें कोई चीज़ पसंद होती है तो बिहार के बोली में हम हम कुछ और बोलते हैं, जैसे कि हमें किसी चीज़ का पसंद, हम लगा गर्दा है ये, अगर हम कहेंगे कि ये गाने को आप अपने भाषा में बोलना चाहेंगे तो क्या बोलेंगे?
बवाल है।
बवाल है। तो ये थे हमारे साथ कुछ और लोग जिन्होंने कहा कि बवाल है ये गाना। तो ऐसे ही और भी अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, हम ऐसे ही आपको और भी अपडेट से अवगत कराते रहेंगे। आप हमारे चैनल the Z plus को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें।